Good morning students, welcome to JK TOPPERS ACADEMY. तो आज हम करने वाले हैं जियोग्राफी के ऊपर टॉप 35 एमसीक्यूज़। हाँ, आप बोल रहे होंगे कि सर यहाँ पे तो टॉप 30 लिखा है, तो यहाँ पे 30 लिखा है, लेकिन हम करने वाले हैं टॉप 35 एमसीक्यूज़। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब का बटन है जो लाल वाला ज़रूर दबाएँ और पास का बेल आइकन जो रखा है उसको भी ज़रूर हिट करें ताकि कोई भी क्लास लगेगी सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलने वाली है। ठीक है, तो 26 को आप लोगों का एग्ज़ाम है और जो JKSSB के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। ठीक है, और एक लाइक ज़रूर कर देना अपनी तरफ से, उससे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और फटाफट आंसर देना। पहले क्वेश्चन का आंसर दिखाया है, आगे का नहीं दिखाऊंगा। Which one of the following layers, इनमें से कौन सी लेयर्स हैं जो एलोकेट करती हैं बिलो के, बिलो सियाल, सियाल के नीचे जो लेयर्स होती है वो कौन सी होती है? तो जो राइट आंसर है आपका वो है सीमा। ये तो आपने देख लिया। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ये देखिए question number 2, when does the entire earth experience equal days and night. कब एंटायर जो अर्थ है, पूरा अर्थ जो है, ठीक है, कब एक्सपीरियंस करता है दिन रात बराबर, मतलब तब कब, कब करता है एक्सपीरियंस। ठीक है, तो फटाफट से कमेंट कीजिए, आपको मिलेंगे 3 सेकंड्स। तो जो राइट आंसर है इसका वो देखेंगे अब। राइट आंसर है डे ऑफ इक्विनॉक्स। ठीक है, day of equinox, option A is the correct answer. Next question देखेंगे, और फिर से आपको आंसर किया, कोई बात नहीं। इन जून में क्या होता है, सोलिस्टिक्स सीजन जो होता है साउथ इक्वेटर का, वो क्या होता है जून में सीजन जो होता है साउथ इक्वेटर के साउथ में जो सीजन होता है जून में, वो क्या होता है, वो होता है विंटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास, the sun reaches its maximum angular distance from the equator. जो सन है वो अपना मैक्सिमम जो एंगुलर डिस्टेंस पे कब पहुंचता है, इक्वेटर से कब पहुंचता है, कमेंट कीजिएगा। तो जो राइट आंसर है इसका वो है आपका सोलोस्टिक, सोलिस्टिक्स। ठीक है, यानी कि option B is the correct answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं भाई हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास, हाँ, after iron and oxygen, oxygen और आयरन के बाद की बात की जाए तो थर्ड लार्जेस्ट मेटल कौन सा है जो मिलता है अर्थ पे, तो कौन सा है थर्ड लार्जेस्ट मेटल? तो जो राइट आंसर है इसका आपका वो है सिलिकॉन। क्या है? सिलिकॉन। क्या है?
सिलिकॉन क्या है? थर्ड लार्जेस्ट मेटल जो है अर्थ में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how many hours of day does the equator experience on September equinox? September के इक्विनॉक्स में कितने घंटों का जो है डे लाइट जो है इक्वेटर एक्सपीरियंस करता है? सितंबर के कितने घंटों में, कितने एक दिन में कितने घंटे एक्सपीरियंस करता है डे लाइट? तो जो राइट आंसर है इसका वो है आपका बारह घंटे, ट्वेल्व आवर्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे, the country which has the longest north south latitudinal extension of its territory is, उस देश का नाम बताना है जिसका लॉन्गेस्ट जो नॉर्थ साउथ जो लैटिट्यूडनल, लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन है किस टेरिटरी के साथ। तो जो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है आपका रशिया। रशिया जो है राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलता है लॉन्गेस्ट डे कौन सा होता है साल का? Longest day of the year कौन सा दिन है जो लॉन्गेस्ट डे है पूरे साल का? तो राइट आंसर जो है इसका वो है twenty third March. Twenty third March is the longest day of the year. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। On which of the following dates your shadow at the noon is smallest? किस डेट में जो शेडो होता है, जो परछाई होती है, ठीक है, नून की, ठीक है, वो मून की है, सॉरी मून की जो शेडो होती है वो स्मॉलेस्ट होती है। तो जो राइट आंसर है इसका वो है आपका ट्वेंटी फर्स्ट जून। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट जून। ठीक है, B is the right answer. Next question देखिए, how much time period does fifteen degree of longitudes account for? जो फिफ्टीन डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है, ठीक है, कितना टाइम पीरियड वो टाइम पीरियड के लिए होती है वो? तो जो इसका राइट आंसर है वो है सिक्सटी मिनट्स, यानी कि वन आवर के लिए होती है। वन आवर में कितने होते हैं? Sixty minutes. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इनमें से कौन से देश से पास नहीं होता है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इनमें से कौन से देश से पास नहीं होता है? तो कमेंट किया है आपने, ठीक है, जो राइट आंसर है इसमें वो है पाकिस्तान। पाकिस्तान से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको बोलना चाहूँगा कि वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए अपनी तरफ से, एक लाइक आपका बहुत ही मोटिवेशन देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
Which one of the following cities is nearest to the equator, इनमें से कौन सी सिटी है जो इक्वेटर के सबसे पास है? ठीक है, इनमें से कौन सा शहर है जो इक्वेटर के पास है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी, सिंगापुर। सिंगापुर क्या है? इक्वेटर के पास है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे स्क्रीन पे ये रहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? इसमें पूछा गया है which one of the following scholars suggested the earth origin from gases and dust particles. इनमें से कौन से स्कॉलर्स हैं जिन्होंने सजेस्ट किया, सजेस्ट किया अर्थ की ओरिजिन को कि कैसे ये धरती का ओरिजिन हुआ, कैसे ये अर्थ का ओरिजिन हुआ और किससे हुआ? गैसेस से। कुछ गैसेस आई, ठीक है, और कुछ डस्ट पार्टिकल ऐसे ऐसे आए, डस्ट पार्टिकल, और जिसे बनते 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 क्या बना? अर्थ बन गया। किसने ये जो है, किसने सजेस्ट किया था? तो राइट आंसर जो इसका है वो है ओ सिडमिक सैच मिडिट। ठीक है, S C H M I D T, ये स्कॉलर थे जिन्होंने सजेस्ट किया था कि अर्थ की ओरिजिन जो है गैसेस और डस्ट पार्टिकल से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया है कि how many degrees does the earth rotate about its own axis in one hour. एक घंटे में जो अर्थ है वो कितना रोटेट करता है अपनी ही एक्सिस पे। ठीक है, तो जो राइट आंसर है वो है आपका 15 degree, option A is the correct answer. Next question की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the basic of deciding standard time of any place. जो बेसिक से डिसाइडिंग स्टैंडर्ड्स, जो डिसाइड करते हैं टाइम किसी जगह का, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं प्राइम मीडियन। ठीक है, क्या कहते हैं? Prime median. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the moment of the earth, जो अर्थ की मोमेंट है, धरती की मोमेंट है अपनी एक्सिस पे। ठीक है, ये आ गई उसकी एक्सिस। ठीक है, धरती की मोमेंट ऐसे होती है, ये आ गई है अर्थ, इसकी मोमेंट इस एक्सिस पे हो रही है, तो इस मोमेंट को क्या कहेंगे? इसको कहेंगे रोटेशन। क्या करता है ये? ये रोटेट करता है इस एक्सिस पे। ठीक है, ये क्या है? इसको कहेंगे रोटेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे ये रहा, जो डायमीटर है अर्थ का वो कितना है? जो डायमीटर है ना अर्थ का, ये आ गया अर्थ। ठीक है, तो इधर से इधर जो बन गया इसका, ये क्या बन गया? डायमीटर इसका पूरा। अगर आधा पूछा जाएगा तो वो हो गया इधर से इधर रेडियस। ठीक है, वो हो गया रेडियस। लेकिन पूरे की जब बात होती है यहाँ से यहाँ तक, तो वो हो गया डायमीटर। तो कितना डायमीटर है इसका, और वो भी अप्रॉक्सीमेटली पूछा गया है, तो जो राइट आंसर है इसका वो है 12,800 किलोमीटर। ठीक है, तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे ये रहा। ठीक है, Nebular hypothesis of origin of earth was given by, जो ये टर्म है ना नेबुलर हाइपोथीसिस, ये ओरिजिन ऑफ अर्थ के लिए एक टर्म दी गई थी और ये टर्म किसके द्वारा दी गई थी, फटाफट से कमेंट कीजिए। और जो इसका राइट आंसर है वो है आपका ला प्लेस। ला प्लेस ने क्या दी थी, nebular hypothesis of origin of earth term दी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे, जो एवरेज स्पीड है अर्थ की जो रिवॉल्व करता है अराउंड द सन, सन के आसपास घूमने की एवरेज स्पीड क्या है अर्थ की, वो हमने इसमें आपको बतानी है। तो जो राइट आंसर है इसका वो है 50 किलोमीटर प्रति सेकंड। कितना, 50, 50 किलोमीटर, कितना तेज़ भागता होगा यानी प्रति सेकंड, और हमें तो लगता ही नहीं ऐसा। ठीक है, तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the scientist who first discovered that earth revolve around the sun, उस साइंटिस्ट का हमने नाम बताना है जिन्होंने पहले डिस्कवर किया था कि जो अर्थ है रिवॉल्व करता है सन के इर्द गिर्द घूमता है। ठीक है, सन ये आ गया और अर्थ ये आ गया, तो इसके इर्द गिर्द घूमता है। कौन से साइंटिस्ट थे वो, तो जो राइट आंसर है वो है कॉपरनीशियस, कॉपरनीशियस। ठीक है, उनका नाम था कॉपरनीशियस। ठीक है, जिन्होंने पहली डिस्कवर किया था कि जो अर्थ है रिवॉल्व करता है सन के इर्द गिर्द। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the Coriolis effect is result of, जो क्लोरिस इफेक्ट है वो किसका रिजल्ट है। ठीक है, किसका रिजल्ट है, तो इसका जो राइट आंसर है क्लोरिस इफेक्ट जो है अर्थ के रोटेशन का रिजल्ट है। क्लोरिस इफेक्ट किसका रिजल्ट है, अर्थ के रोटेशन का रिजल्ट है। ठीक है, next question guys, next question देखेंगे हम फटाफट से। अर्थ का जो रोटेशन है, ठीक है, अर्थ का रोटेशन जो उसके एक्सिस पे होता है वो कितने इंक्लिनेशन, कितने डिग्री पे होता है, उसका डिग्री क्या होता है, कितना एंगल होता है उसका, तो जो राइट आंसर है वो 23.5 डिग्रीज पे होता है। ठीक है, option A is the correct answer. Next question की ओर बढ़ रहे हैं हम। ये देखिए next question, what is the approximate mean velocity with which the earth moves around the sun in its orbit. Question में पूछा गया कि अप्रोक्सीमेट मीन वेलोसिटी बतानी है जिसमें अर्थ मूव्स करता है सन के, सूरज के इर्द गिर्द। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका, तो आपको बता दूं 30 किलोमीटर जो है मीन वेलोसिटी होती है, 30 किलोमीटर किसकी, मीन वेलोसिटी 30 किलोमीटर पर सेकंड होती है जिसमें अर्थ मूव्स करता है जो सन के ऑर्बिट में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर Twenty five name earth complete one rotation, कितने टाइम में अर्थ एक रोटेशन कंप्लीट करता है? तेईस घंटे दस मिनट फोर पॉइंट नाइन सेकेंड्स में एक रोटेशन जो कंप्लीट करता है अर्थ, ठीक है, अपना एक रोटेशन कंप्लीट करता है। मान लो इधर से शुरू किया उसने तो तेईस घंटे दस मिनट फोर पॉइंट नाइन सेकेंड लगेंगे ताकि उसको दोबारा यहाँ पे पहुँचने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे स्क्रीन पे। The wave that help scientists to understand the internal structure of earth, उस वेव का नाम बताना है जो साइंटिस्ट्स को क्या करती है, साइंटिस्ट्स को मदद करती है ताकि वो अंडरस्टैंड कर सके, ठीक है, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। जो अर्थ का इंटरनल स्ट्रक्चर है ना, ये, ये मान लो ये अर्थ बना लिया हमने, ये आ गया इसका इंटरनल स्ट्रक्चर, ये आगे बड़ी सारी लेयर्स, तो वो कौन सा वेव्स हैं, तो जिसका जो राइट आंसर है वो है आपका सेकेंडरी वेव्स, ठीक है, option B is the correct answer. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, where are day and night equal throughout the year. वो कौन सी जगह है जहाँ पे जो डे और नाइट्स हैं इक्वल होते हैं पूरे साल, ठीक है, इक्वल होते हैं पूरे साल डे और नाइट, रात और दिन। तो जो राइट आंसर इस क्वेश्चन का वो है आपका इक्वेटर। इक्वेटर पे क्या होता है, डे और नाइट हमेशा बराबर होते हैं, पैरेलल होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the causes of day and night is, और रात और दिन किसके वजह से होते हैं, रात और दिन किसके वजह से होते हैं, तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका rotation of earth on its axis. जो अर्थ रोटेट करता है अपने एक्सिस पे, तो इधर मान लो इधर यहाँ पे आता है बीच में सन, ठीक है, ये आ गया सन, तो यहाँ से जब जाएगा अर्थ जाएगा यहाँ से, तो इसके इस वाले पार्ट पे लाइट पड़ेगी, ठीक है, इस वाले पार्ट पे लाइट पड़ेगी और इस वाले पे अंधेरा होगा, तो यहाँ डे हो रहा होगा, यहाँ पे नाइट हो रहा होगा। तो रोटेशन पे वो जो है, रोटेशन के वजह से क्या है, डे और नाइट होता है। रोटेशन किसका, किसका, अर्थ का, उसके एक्सिस पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे स्क्रीन पे, which among the following layers on earth is completely semi solid. इनमें से कौन सी जो लेयर्स हैं अर्थ की कंप्लीटली क्या है, सेमी सॉलिड। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका अस्थेनोस्फीयर। अस्थेनोस्फीयर में क्या होता है, अस्थेनोस्फीयर में जो लेयर्स है अर्थ की कंप्लीटली सेमी सॉलिड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी लंबा है, देख सकते हैं आप। Which are the following elements, इसमें हमें एलिमेंट्स के बारे में देखना है जो फाउंड किया गया है हाईएस्ट और लोवेस्ट क्वांटिटी में अर्थ के क्रस्ट में? अर्थ के क्रस्ट में कौन सा एलिमेंट है जो हाईएस्ट और लोवेस्ट क्वांटिटी में मिलता है? तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है ऑक्सीजन एंड मैग्नीशियम। जब सबसे हाईएस्ट कौन पाया जाता है? हाईएस्ट जो पाया जाता है वो आ गया ऑक्सीजन, और सबसे कम, सबसे कम है यहाँ पे मैग्नीशियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अभी हम। तो next question, question number thirty one के पास है अभी हम। ठीक है, तो इसमें बोला है lithosphere, lithosphere consist of, lithosphere में क्या होता है? तो लिथोस्फीयर में अपने क्या होता है? क्रस्ट और अपर मोस्ट सॉलिड मेंटल। क्या होता है लिथोस्फीयर में? लिथोस्फीयर में क्या होता है? लिथोस्फीयर में होता है क्रस्ट और अपर मोस्ट सॉलिड मेंटल। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the layer made up of mixed metal and silicate. जो मिक्स्ड मेटल से लेयर्स बनती हैं और सिलिकेट से बनती हैं उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? Sial, S I A L. ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? सियाल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Question number thirty three, the most abundant metal, जो मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है अर्थ के क्रस्ट में वो कौन सा है? तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑक्सीजन। ठीक है, तो वीडियो लाइक कीजिए, अच्छा लग रहा है एक लाइक they दीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, the layer of the earth which has maximum density is, उस लेयर का नाम बताना है अर्थ की जिसमें डेंसिटी क्या है, सबसे डेंस है, मैक्सिमम डेंसिटी है, पूरा फुल फुल मतलब ऐसा लगता है ये पूरा भरा हुआ है, मैक्सिमम डेंसिटी है अर्थ के लेयर की। तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं inner core, inner core, inner core. जो अर्थ का लेयर है जिसमें मैक्सिमम डेंसिटी है वो है inner core. Option C is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलहाल के लिए इतने ही क्वेश्चन है आज के लिए। ठीक है, तो अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, क्या करना है आपने? Subscribe करना है, पास का बेल आइकन भी दबाना है, अपनी तरफ से एक लाइक कर देना है, हो सके तो एक शेयर भी कर दो अपने फ्रेंड्स को। ठीक है, और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, ठीक है, अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो आपको क्या करना है, आपने टेलीग्राम ज्वाइन करना है। ठीक है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो JK TOPPERS ACADEMY को ज्वाइन कीजिए, टॉपर्स अकेडमी टेलीग्राम पे सर्च कीजिए और ज्वाइन कीजिए। और ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको क्या ज्वाइन करना पड़ेगा, at the rate Azad learning, उस पर खाली हम Study Material ही आपको शेयर करते हैं, तो ये ज़रूर ज्वाइन कर लेगा। और आप हमें चाहें तो Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक सभी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, बाय बाय, टेक केयर।